हेलो बच्चा लोग, कैसा है आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप सारे लोग बहुत ही मस्त, जबरदस्त और औसम होंगे, ठीक है, मतलब स्मार्ट होंगे, बहुत बढ़िया वाले, ठीक है। हाँ, तो टेंशन नहीं लेने का। तो बच्चा आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या बोलता है, ओम का नियम है, ठीक है। ओम बड़ा अच्छा शब्द है, ठीक है, हम लोग काफ़ी यूज़ भी करते हैं इसका। तो यहाँ पे ओम नाम के एक साइंटिस्ट थे, ठीक है, उनके बारे में हम जिक्र करेंगे। और आ, मैं आपको बताऊं, ये जो ओम थे ना, ये कोई बहुत बड़े साइंटिस्ट थे। तो देखो ये जो ओम का नियम है बच्चा ना, ये मैंने आपको शायद थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन इसके बारे में दी थी। उन्होंने देखा एक नियम होता है जिसको हम बेसिकली इस फॉर्म में देखते हैं, V is equal to क्या होता है बच्चा, जल्दी से बताओ, V is equal to क्या होता है बताओ यार, V is equal to I R होता है ना, ठीक है। तो ये जो आपका फॉर्मूला है इसको हम क्या बोलते हैं, ओम का नियम बोलते हैं, ठीक है। आपको पता होगा कि इसमें जो V होता है बच्चा वो क्या होता है, किसी सर्किट में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो उसको शो करता है। I क्या है, इस सर्किट में जो करंट फ्लो होगा उस, उसको शो करेगा। और R जो होता है किसी सर्किट में जो आपका प्रतिरोध होता है उसको शो करता है, रेजिस्टेंस को शो करता है, ठीक है। तो इस तरह से ओम ने क्या किया, इस रूल को एग्जिस्टेंस में लेके आए और इसके थ्रू उन्होंने बताया कि ये सब होता है, ठीक है। अच्छा, ये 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 जो फॉर्मूला है बच्चा ना, ये कब तक एप्लीकेबल है? देखो ये टेम्परेचर जब सेम होता है ना, जैसे अभी इस समय का जो टेम्परेचर है नाइन डिग्री सेंटीग्रेड है, तो इस केस में जो यहाँ पे जो V is equal to I R है ना वो काम करेगा। लेकिन हो सकता है अगर टेम्परेचर बदले तो यहाँ पे इसकी वैल्यू भी क्या हो, बदल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए ये वाला पॉइंट मैंने थोड़ा सा हाईलाइट करके लिख दिया है ताकि अगर इस टाइप का कुछ भी पूछता है तो आप आराम से बता ले जाओ, ठीक है, ओके। उसके बाद आपको पता है रेजिस्टेंस यूनिट क्या होता है रेजिस्टेंस का, मतलब जो रेजिस्टेंस हमारा है उसका मात्रक क्या होता है, ठीक है। तो देखो कितने बड़े शब्दों में मैंने लिख रखा है, इसको हम क्या बोलते हैं बच्चा, ओम बोलते हैं, ठीक है। हिंदी में ओम बोलते हैं या इंग्लिश में भी क्या बोलते हैं, ओम बोलते हैं, ठीक है। तो कभी भी अगर आपको बोले कि प्रतिरोध का क्या मात्रक होता है या रेजिस्टेंस का क्या मात्रक होता है, तो आप क्या बोलोगे सर, ओम होता है, ठीक है, ओके। उसके बाद डेफिनेशन में मैंने आपको बताया था कि R is the constant for given metallic wire at a given temperature and it's called resistance, ठीक है। एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू अगर आपको लिखना होगा तो आप इस तरह से डेफिनेशन को लिखोगे, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे ये बच्चा जो थोड़े थोड़े आपको सिंबल छोटे छोटे दिख रहे हैं ना, ये सब किसके सिंबल हैं, सब जो है वो रेजिस्टेंस के सिंबल हैं, यानी प्रतिरोध के सिंबल हैं, ठीक है। प्रतिरोध होता क्या है आप सबको पता है, प्रतिरोध एक ऐसा एक ऐसा फैक्टर होता है जो किसी पर्टिकुलर पदार्थ को शो करता है, उसकी क्वालिटी होती है, मतलब कि वो अपने अंदर जब करंट फ्लो होता है तो वो डिफाइन करता है कि करंट कितनी तेजी से फ्लो होगा या फिर कितनी मात्रा में करंट फ्लो होगा, ठीक है। तो वो कौन, कौन डिफाइन करता है बच्चा, आर डिफाइन करता है। और ये क्या होता है, किसी पदार्थ की प्रकृति होती है, मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मटेरियल होता है ये, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे देखो डिफाइन भी इन्होंने कर दिया है कि कंडक्टर का गुण है कि वह इसके माध्यम से प्रवाह आवेशों का विरोध करता है। विरोध का मतलब कि रोकता है या फिर उनको उनके उनके जब वो फ्लो होते हैं ना तो उनके फ्लो होने में अड़चन पैदा करता है। सिंपल अगर आप प्रैक्टिकली देखो तो।
तो इसका मतलब जिसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा वो ज़्यादा अड़चन पैदा करेगा, और जब ज़्यादा अड़चन पैदा करेगा तो उसमें जो आपका करंट फ्लो होगा वो कम होएगा, ठीक है। अगर अड़चन कम है तो सिंपल सी बात है जो आपका करंट होगा वो भी ज़्यादा होएगा, ठीक है। तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है कि नहीं? हाँ। उसके बाद होता है बच्चा how to regulate current. मैंने आपको बताया था कि अगर हम इस फॉर्मूले को पढ़े I is equal to V upon R, देखो V is equal to क्या होता है, I R, सबको पता है। अब यहाँ से अगर मैं I निकालूंगा तो I निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, V upon R करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे जो I है वो किसके थ्रू रेगुलेट हो सकता है, मतलब नियंत्रित हो सकता है, या तो विभवांतर के थ्रू हो सकता है या R के थ्रू हो सकता है, ठीक है। तो अगर मैं विभवांतर की बात करूं या फिर वोल्टेज की बात करूं तो आपको पता है कि अगर मैं वोल्टेज को इग्नोर करूं, मतलब साइड में कर दूं, तो बेसिकली देखूं तो आर भी क्या है, आई को कंट्रोल करने के लिए सफिशियंट है, मतलब वो भी कर सकता है, कहने का सिंपल सा मतलब है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं ना कि जो हमारा परिपथ होता है, जैसे कोई परिपथ है मान लो इस तरह से मैंने बना दिया, ठीक है, इसमें एक बैटरी लगी हुई है, इस तरह से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो आपका आ, क्या होता है, जो कंडक्टर होता है बच्चा ना, इसका प्रतिरोध अगर हम बढ़ा दें तो देखो अगर हमने प्रतिरोध को बढ़ा दिया तो करंट आपका क्या होगा, कम हो जाएगा, और अगर प्रतिरोध कम हो गया तो करंट बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये जो आपका रेगुलेट करने का सिस्टम होता है किसके थ्रू, प्रतिरोध के थ्रू, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, आगे मैं बताता हूं, चर प्रतिरोध बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, चर प्रतिरोध, ठीक है। इसको नापने का एक डिवाइस होता है, ठीक है, इसको नापने का एक डिवाइस होता है और उसको रियोस्टेट बोलते हैं। मतलब रियोस्टेट क्या होता है ना, उसमें एक ऐसे सिस्टम बना होता है, मैं आपको बताऊं, उसको आगे करोगे तो आपका प्रतिरोध बढ़ जाएगा, पीछे करोगे ऐसे खिसकाने वाला होता है, जैसे नहीं होता एक कोई चिमटी आप ऐसे ऐसे आगे पीछे करो वैसे होता है। तो अगर आप बढ़ाओगे तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा तो करंट कम हो जाएगा, आपने कम कर दिया तो प्रतिरोध कम हो गया तो करंट क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वो जो डिवाइस होती है जिससे हम आ, किसी भी चालक के प्रतिरोध को नियंत्रित करते हैं उसको हम रियोस्टेट बोलते हैं, ठीक है। और अगर प्रतिरोध नियंत्रित हो रहा है तो इसका मतलब जो आपका करंट है वो भी नियंत्रित हो रहा है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा नहीं लगाना। देखो ये साइन है आपका किसका, ये साइन है आपका रियोस्टेट का, ठीक है, जो रियोस्टेट हमारा होता है, ठीक है, उसका साइन है। तो इसको आगे पीछे हम करते हैं तो क्या होता है, जो हमारा सर्किट है ना, सर्किट में जो प्रतिरोध होता है वो कम या ज़्यादा होता है, ठीक है। देखो प्रतिरोध को बदलने के लिए किया जाता है, ठीक है। इलेक्ट्रिक सर्किट में रियोस्टेट, ये देखो रियोस्टेट आ गया ना, नामक एक उपकरण का उपयोग अक्सर सर्किट में प्रतिरोध को बदलने के लिए किया जाता है, ठीक है। So in an electric circuit a device called rheostat is often used to the change the resistance in the circuit, okay. उसके बाद बच्चा यहाँ पे देखो थोड़ा सा हमारा सीन क्या है, देखो जैसे जो प्रतिरोध होता है बच्चा, सबको पता है कि हर एक पदार्थ का अलग अलग होता है, ये बात सबको पता है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे एक एक्टिविटी करी इसी चीज़ को प्रूफ करने के लिए। तो पता है इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक ऐसे इस तरह से आपका सर्किट बना दिया। अब ये जो बीच में गैप है ना, यहाँ पे कभी ये कॉपर का तार यूज़ करेंगे, कभी नाइक्रोम का तार यूज़ करेंगे, कभी बल्ब यूज़ करेंगे, और एक हर हर एक केस में चेक करेंगे कि जो आपका परिपथ में करंट है वो कितना है, ठीक है। तो जब इन्होंने चेक करा तो इन्होंने देखा कि कभी जब नाइक्रोम का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे अमीटर, ये अमीटर है ना, ये क्या करता है, जो करंट फ्लो होता है उस, उसको नापता है, ठीक है, उसको मेजरमेंट करता है, उसका मेजर करता है। तो जब नाइक्रोम का तार लगाया गया तो अमीटर का जो मीटर है वो कुछ और दिखा रहा था, और जब आपका बल्ब यूज़ किया गया तो इसका मतलब मीटर कुछ और दिखा रहा था, ठीक है। और इस तरह से हर एक पदार्थ को जब हमने बीच में प्लेस किया तो जो अमीटर है उसका जो मीटर है वो अलग-अलग नंबर्स को शो कर रहा था, मतलब जो करंट थी वो हर एक केस में अलग-अलग फ्लो हो रही थी, ठीक है। कहने का सिंपल सा मतलब ये है। तो, तो देखा क्या गया आगे, तो ये देखा गया कि यार एक बात बताओ ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, कि मतलब हर एक पदार्थ के लिए अलग-अलग। तो सिंपल सी बात है, जो आर होता है सबका अलग-अलग होता है, उसी के अकॉर्डिंग जो है करंट हमारा क्या होता है, डिफाइन होता है किसी भी परिपथ में। तो अब यहाँ पे देखो, आ, कारक जिन पर कंडक्टर का प्रतिरोध निर्भर करता है। अब देखो आर से कौन, आर के ऊपर कौन डिपेंडेंट है, सर I dependent है। अब ये आर भी किसके ऊपर डिपेंडेंट है, कुछ फैक्टर हैं मटेरियल के जिनके ऊपर ये डिपेंडेंट है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन फैक्टर के थ्रू क्या होगा, आई कंट्रोल होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? अरे भाई आप सोच के देखो ना, आ, जैसे आपको बताता हूँ मैं, एग्जाम्पल ले लो, जैसे मान लो आप हो, ठीक है, आप हो, आ, एक इंसान है जो आपके पास आता है, बोलता है कि यार एक काम करो, मेरा ये क्वेश्चन सॉल्व कर दो। जैसे आपका एक दोस्त है मान लो, ठीक है, वो आपके पास आता है और बोलता है यार एक काम करो, ये मेरा क्वेश्चन सॉल्व कर दो। तो आप बोलोगे नहीं मैं नहीं करूँगा, ठीक है। तो आ, वो दोस्त आपका आपकी मदर के पास जाता है और बोलता है आ, कि आ, आंटी एक काम करो, ये वाला क्वेश्चन मेरे को सॉल्व करवाना था, अगर आप राहुल से कह देती तो राहुल सॉल्व कर देता, ठीक है। तो आ, राहुल की मदर ने राहुल से बोला, वो श्याम आया था, वो कह रहा था तुम कोई उसका क्वेश्चन नहीं कर रहे थे, उसका क्वेश्चन करके दो, ठीक है। तो आपने क्या किया, क्वेश्चन उसको करके दे दिया। तो कहने का मतलब क्या था कि आप जो, आपका जो कंट्रोल था किसके हाथ में था, आपकी मदर के हाथ में था, ठीक है। तो श्याम ने आपकी मदर से कांटेक्ट किया और फिर आपकी मदर ने यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया, तो आपने उसका काम करके दिया। तो वैसे ही क्या होता है, यहाँ पे जो आई है वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है, आर के ऊपर डिपेंडेंट है, और जो आर है वो इन तीनों फैक्टर के ऊपर डिपेंडेंट है। तो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली देखा जाए तो ये तीनों फैक्टर इस चीज़ को कंट्रोल करेंगे कि नहीं करेंगे, बिल्कुल करेंगे, ठीक है। अब देखो आर का कैसे सीन है। पहला पॉइंट है ऑन इट्स लेंथ। मान लेता हूँ कोई आप तार यूज करते हो, इनको पढ़ने से पहले ना आप अपने दिमाग में ना एक, एक कोई परिपथ, मतलब अपने दिमाग में कोई कंडक्टर अज्यूम कर लो, ठीक है, कोई तार अज्यूम कर लो, सबसे सिंपल स्टेप है समझने के लिए। मान लेता हूँ एक कॉपर का मेरे पास बहुत लंबा सा तार है, ठीक है, लंबा सा तार है।
ठीक है, रुको मैं दिखा देता हूँ, शो करके दिखाऊंगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे मान लो ये बहुत बड़ा क्या है, वायर है आपका, ठीक है, इतना बड़ा एक वायर है। अब देखो ये वायर है बच्चा, तो इसकी एक लेंथ होगी, सिंपल सी बात है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखो एक है, यहाँ पे वर्ड है क्रॉस सेक्शन। क्रॉस सेक्शन मतलब होता है अनुप्रस्थ कट, कट नहीं होता काट होता है। ये वाला पॉइंट जब इसको आप फ्रंट से देखोगे तो आपको ये दिखेगा, इसको हम क्या बोलते हैं, क्रॉस सेक्शन बोलते हैं, ठीक है। अच्छा अब ये जो बच्चा आर होता है, ये कह रहे हैं कि कारक जिन पर कंडक्टर, अब ये जो आर बच्चा है वो किसके ऊपर पहले निर्भर करता है, फर्स्ट पॉइंट क्या है, इसकी लंबाई पर। तो जो तार का लंबाई है उसके ऊपर कौन डिपेंडेंट करता है, आर डिपेंडेंट करता है, ठीक है। उसके बाद अनुप्रस्थ काट पे भी क्या होता है, आर क्या होता है, निर्भर होता है। कैसे होता है मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है, आगे, बस आप अभी ध्यान दो। पदार्थ की जो प्रकृति है, मतलब वो जो आपका पदार्थ यूज कर रहे हो वो है कैसा। जैसे कॉपर का वायर मैंने मान लो लिया है, तो मैं यहाँ पे एल्युमिनियम का वायर भी ले सकता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे मेटल का वायर भी ले सकता हूँ, मैं यहाँ पे गोल्ड का वायर भी ले सकता हूँ। तो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि जो पदार्थ है वो कौन क्या है, क्योंकि हर पदार्थ की प्रकृति क्या होती है, अलग अलग होती है, ठीक है। तो I hope ये तीन पॉइंट आपको अभी से थोड़ा बहुत समझ भी आए होंगे। मैं अभी इसको ना एकदम डीपली आपको बताऊंगा ये कैस किस तरह से इसके ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है, ओके हम्म, ठीक है। अब देखो बच्चा, ये जो आर होता है ना, ये एक्चुअल में ये एल है बच्चा, ठीक है, इसको आई मत समझना, ठीक है, एल है ये। तो पहला जो आपका है ये क्या बोल रहा है कि जो आपका प्रतिरोध होता है बच्चा ना, वो एल के अनुक्रमानुपाती होता है। एल क्या है यहाँ पे, जो आप पदार्थ यूज कर रहे हो कंडक्टर, उसकी लंबाई है ये, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ, देखो आर जो है वो प्रोपोर्शनल है किसके, कंडक्टर की लेंथ पे प्रोपोर्शनल है। मतलब अगर लेंथ बढ़ेगी तो आर भी क्या होगा, बढ़ेगा। अगर लेंथ कम होगी तो आर भी क्या होगा, घटेगा। मतलब क्या है कि अगर अगर मान लो कोई वायर आप लेते हो, मान लेता हूँ उसका लंबाई पाँच मीटर है, ठीक है, तो उसमें अगर करंट आप फ्लो करोगे, ठीक है, अगर आप उसमें करंट फ्लो करोगे, चलो छोड़ो करंट, वो तो बाद की बात हो गई, वो तो हम आर से कोरिलेट करके मैं आपको बता दूंगा। उसकी मान लो इतनी बड़ी लंबाई, जैसे ये मेरे हाथ में तार है, ठीक है, खैर ये तो मेरे माइक का तार है, मैं बस आपको एक बता रहा हूँ। तो ये देखो मेरे मेरे में तार है, ठीक है, इतना बड़ा मान लो मेरे हाथ में तार है, ठीक है। तो अगर इसमें जो प्रतिरोध है बच्चा ना, वो इसकी लंबाई पे निर्भर करेगी, जितनी दूर मैंने पकड़ रखा है इसकी इतने पे निर्भर करेगी। अगर मैं इसको डबल कर दूं, मान लो ये तार है मेरा इतना, तो इसका कुछ प्रतिरोध होगा, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया, इसको डबल कर दिया, डबल का मतलब खींच के थोड़ा बड़ा कर दिया, एल से टू एल हो गया। अब ये टू एल हो गया तो इसका मतलब जो आर है वो कितना हो जाएगा सर, वो भी टू आर हो जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं? अगर मैंने इसको और बड़ा कर दिया तो उसी के अकॉर्डिंग मेरा जो आर होगा वो भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। समझ में आता है कि नहीं आता है? अब दूसरी बात, जो हमारा दूसरा पॉइंट है वो क्या है, ये देखो वन ही है, सही कह रहे हो, जस्ट अ मिनट, जब करो तब समझ में आता है। ये देखो वन अपॉन ए है, ठीक है, हम्म।
ओके, तो देखो आर जो होता है वन अपॉन ए के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है, इनवर्स प्रोपोर्शनल होता है, मतलब कि अगर ए बढ़ेगा तो आर घटेगा, लेकिन इस केस में क्या था, एल बढ़ रहा है तो आर बढ़ रहा है, लेकिन इस केस में क्या होगा, अगर ए बढ़ेगा तो आर घटेगा, या तो आर बढ़े तो फिर इसका मतलब ए घटेगा। तो इससे हमें कोई मतलब नहीं, हमें सिंपल जानना है कि अगर ए बढ़ेगा तो यहाँ पे आर क्या होगा, कम होएगा, या फिर अगर ए कम होएगा तो आर क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। उल्टा होने का यही मतलब होता है, इनवर्स प्रोपोर्शनल होने का यही मतलब होता है बच्चा, ठीक है। हम्म, अच्छा अब देखो ध्यान से, अब मैंने क्या किया, ये तो मेरा फर्स्ट हो गया और ये मेरा सेकंड हो गया। मैंने क्या किया, इन दोनों को कंबाइंड लिख दिया। कंबाइंड लिखने का मतलब एक साथ लिख दिया। तो जब इनको एक साथ लिखा तो मेरे को ये मिला, ये क्या है, अरे यार ये गलत लिखा हुआ है, रो अनुक्रमानुपाती एल अपॉन ए। देखो आर एल के अनुक्रमानुपाती था, ठीक है, और आर जो था ए के व्युत्क्रमानुपाती था। तो जब मैंने इन दोनों को कंबाइंड किया तो मैंने क्या लिख दिया, आर अनुक्रमानुपाती एल अपॉन ए लिख दिया, ठीक है ना। हाँ, अब, अब देखो इस प्रोपोर्शनल का जो साइन है बच्चा, मैं इसको हटाना चाहता हूं, तो हटाने के लिए मैंने क्या किया, इक्वल कर दिया और बीच में एक कांस्टेंट आपका आ गया, ठीक है। ये, ये इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी, ठीक है, इसका नाम है ये, ठीक है, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी मतलब ये, and it's called electrical resistivity, या फिर इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, अनुप, इसे बोलते हैं विद्युत प्रतिरोधकता बोलते हैं, ठीक है। चाहे आप इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी बोलो आप इसको, चाहे आप विद्युत प्रतिरोधकता बोलो, दोनों एक ही है। तो इस तरह से ये हमारा पूरा का पूरा फॉर्मूला बन गया, ठीक है। ये देखो ये भी एल है, ठीक है, पता नहीं कहाँ से मिस प्रिंटिंग हो गई है। तो R is equal to rho into L upon A, जहां पे आर क्या है, मान लो एक तार है, थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करना चाहूंगा इस फॉर्मूले को ताकि आपको कोई डाउट ना हो, ठीक है। ये सब मैं हटा देता हूँ, तो रबड़ की तरह मिटाना पड़ रहा है, एक साथ मिटा देता लेकिन अभी ये भी मिट जाएंगे ना, तो इनको मेरे को मिटाना नहीं है, ठीक है। हम्म, चलो मिटा ही देता हूँ सबको, ठीक है, मिटा देता हूँ, सही रहेगा। देखो यहाँ पे ये एल है आपका, पता है आपको क्या हो जाता है भाई, हम्म, ये हो गया, ठीक है, और ये वाला हो गया, और ये, ये हो गया, ठीक है। हम्म। अब देखो यहाँ पे R is equal to rho into L upon A है। ये देखो एक तार मैंने ले लिया कोई बड़ा सा, ठीक है, ये मैंने बड़ा सा मान लो कॉपर का तार है, तो सी मैंने कर दिया, ठीक है, सी कर दिया अगर कॉपर का तार है तो इसके जो लेंथ है बच्चा वो कितना है, एल है, ठीक है, और ये जो क्रॉस सेक्शन एरिया है बच्चा ना, इसको मैंने ए नाम दे दिया, ठीक है, और इसका जो प्रतिरोध है वो कितना है, आर है। तो इसका मतलब इस वायर के लिए अगर मैं फॉर्मूला लिखूं तो ये वाला फॉर्मूला मैं लिख सकता हूं, ठीक है। यहाँ पे देखो R is equal to rho into L upon A है, यहाँ पे रो क्या है सर, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी है, किसका, इस वायर का, मतलब कॉपर के वायर का, ठीक है। आर जो है इसका, इसकी प्रतिरोधकता है, एल क्या है, इसकी लंबाई है, और जो ए है वो क्या है, ये क्रॉस सेक्शन एरिया है इसका, ठीक है।
समझ में आता है? तो ये जो बच्चा वैल्यू है ना, ये सबके लिए हो सकता है अलग अलग हो, ठीक है। तो वो डिपेंड करेगा कि मटेरियल कौन सा है, उसकी लंबाई कितनी है, उसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है, इन सारी बातों पे ये चीज़ डिपेंडेंट होगी, ठीक है। I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। हम्म उसके बाद इसका यूनिट भी हमको पढ़ना पड़ेगा। अब देखो कोई चीज़ अगर हमने पढ़ ली है तो उसका यूनिट तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। तो देखो बहुत हाईलाइट करके मैंने बता रखा, ओम मीटर होता है, इसको ओम पढ़ते हैं, ये मीटर है आपका, ठीक है। तो ओम मीटर किसका, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी या फिर विद्युत प्रतिरोधकता का मात्रक। याद रखना बच्चा, एक आर होता है इसको प्रतिरोध बोलते हैं, और ये जो रो होता है ना इसको विद्युत प्रतिरोध बोलते हैं या विद्युत प्रतिरोधकता बोलते हैं। तो दोनों में फर्क होता है, ठीक है, दोनों में कंफ्यूज मत होना। ये आपका रेजिस्टेंस होता है और ये आपका इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी होती है, दोनों में फर्क होता है। इसका मात्रक ओम होता है, इसका मात्रक ओम मीटर होता है, ठीक है। तो डाउट मत करना इसमें, ठीक है। और ये भी क्या होता है बच्चा, आ, और ये भी जो आपका प्रतिरोधकता है ना, वो भी क्या होता है, पदार्थ की पदार्थ की प्रकृति का गुण होता है। क्यों? क्योंकि सिंपल सी बात है यार, सीधे देखो ये आर पे ही तो डिपेंडेंट है, तो आर जो होता है वो प्राकृतिक गुण होता है, तो वैसे रो भी क्या है, किसी पदार्थ का प्राकृतिक गुण होता है, ठीक है। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। उसके बाद हो गया ये, हम्म अब हो गया मेरा रेजिस्टिविटी ऑफ मटेरियल, पदार्थ की प्रतिरोधकता। अब देखो होता क्या है बच्चा, बहुत सारे लोग मेरे से प्रश्न करते हैं कि सर एक बात बताइए कि जो मेटल्स होते हैं उनमें तो करंट फ्लो होता है, लेकिन जो नॉन मेटल्स होते हैं उनमें करंट क्यों फ्लो नहीं होता, क्या रीज़न है? तो देखो उसका पहला रीज़न, अगर बेसिक रीज़न मैं बताऊं तो सबसे पहला आप सबको पता है कि जो मेटल्स होते हैं उनके जो एटम्स होते हैं उनमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो फ्री होते हैं, और आप सबको पता है कि जो करंट होता है मेरा उन फ्री इलेक्ट्रॉनों की वजह से ही फ्लो होता है। पहला केस तो ये हो गया, बेसिक डिफरेंस है। ये कारण बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं कोई एक फैक्टर किसी किसी चीज़ की प्रकृति को डिफाइन करता है, बहुत सारे फैक्टर होते हैं, ठीक है। तो लेकिन जो बेस फैक्टर होता है वो हम क्या करते हैं, बताते हैं लोगों को। तो ये तो पहला रीज़न हो गया। लेकिन जबकि इंसुलेटर्स की बात करें, जो नॉन मेटल्स होते हैं या फिर जो मतलब अधातुएं होती हैं, उनमें करंट फ्लो नहीं होता। उसका रीज़न होता है कि उनके जो इलेक्ट्रॉन होते हैं बच्चा ना, न्यूक्लि जो न्यूक्लियस होता है वो उनको बहुत टाइटली होल्ड करके रखता है, ठीक है। तो उनको डायरेक्शन नहीं मिल पाती या फिर वो मूव नहीं कर पाते। तो ऐसे केस में क्या होता है कि उसमें करंट फ्लो होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है, ओके। अच्छा, उसके बाद जो मेन रीज़न है वो आपको मैं बताता हूँ। देखो मैं आपको बताऊँ, किसी भी आ, कोई भी अगर आपका वो है परिपथ है, ठीक है, तो उसमें जो करंट फ्लो होने का सबसे बड़ा रीज़न होता है ना, वो होता है रेजिस्टिविटी, ठीक है। उस जो मेटम जो आपका पदार्थ है उसकी रेजिस्टिविटी कितनी है, ठीक है। रेजिस्टिविटी आपको पता है कि जितना ज़्यादा होएगी, ठीक है, करंट उतना ही नहीं फ्लो होगा, ठीक है। रेजिस्टिविटी जितनी कम होएगी करंट उतना ही ज़्यादा फ्लो होगा। रेजिस्टिविटी का सिंपल सा मतलब है रुकावट। भैया किसी भी रोड पे जो ब्रेकर होता है वो क्या करता है, वो रुकावट ही तो है उस रोड के लिए, तो वही बात है, ठीक है। तो तो देखो जो मेटल्स एंड एलॉय होते हैं very low resistivity in the range of this and this, ठीक है। ये जो आपका रेजिस्टिविटी है किसका, मेटल और एलॉय का। मेटल्स पता है ना क्या होते हैं, धातुएं होती हैं। एलॉय को, एलॉय क्या होते हैं, कई सारी धातुओं का मिक्सचर होता है एलॉय, ओके। तो रेजिस्टिविटी जो होती है वो किसी भी मेटल या एलॉय का क्या होती है, इस, इसकी रेंज में होती है। ये जो आपका नंबर दिया गया ten to the power minus eight ohm metre to ten to the power minus six ohm metre, और ये क्या है, ये बहुत कम है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि रेजिस्टिविटी आपकी क्या हो गई, कम हो गई, मतलब ये जो रेंज है बच्चा ना, ये रेंज बहुत कम है, ठीक है। और इसीलिए क्या होता है कि ये गुड कंडक्टर होते हैं Electricity के, मतलब रुकावटें कम है तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन बहुत तेज़ी से फ्लो होगा और करंट भी आसानी से उसमें फ्लो हो जाएगा। तो मेटल और एलॉय क्या होते हैं आपको सब सबको पता है। अगर आप प्रैक्टिकल लाइफ में देखो तो मेटल और एलॉय क्या होते हैं, बड़े आसानी से वो करंट को अपने अंदर से फ्लो होने देते हैं, तो उनको कोई दिक्कत नहीं होती। Why? Because they have to less resistivity in the range of ten to the power minus eight to ten to the power minus six. Okay, got it my point. And next one is, अब यही चीज़ हिंदी में लिखी हुई है, धातु और मिश्र धातु की प्रतिरोधकता बहुत कम होती है, और ये वाली रेंज आपको दिख ही रही है, ठीक है। तो ये विद्युत धारा के अच्छे चालक होते हैं, बड़ी आसानी से फ्लो होता है। ओके, आगे अब देखो इंसुलेटर की बात करते हैं। अब देखो यही बात एकदम इंसुलेटर के अपोजिट होती है। अब इंसुलेटर में तो आपको पता है कि that have to not allow to current in your body, so we have to say that insulators because they have not flowing current. Okay, तो यहाँ पे देखो रबर ग्लास का एग्जांपल दिया गया, और इसकी जो बच्चा रेजिस्टिविटी होती है ना, जितने भी इंसुलेटर होते हैं ऑलमोस्ट किसकी रेंज में होते हैं, ten to the power twelve और ten to the power seventeen. अब सोच के देखो ये नंबर, ये वाली रेंज और ये वाली रेंज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, मतलब ये बहुत ज़्यादा कम है लेकिन ये बहुत ज़्यादा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ यही रीज़न है कि मेटल और एलॉय जो होते हैं उनमें करंट फ्लो होता है और इंसुलेटर्स में करंट फ्लो होना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुचालक जैसे रबर ग्लास की प्रतिरोधकता इस रेंज में होती है, ठीक है, तो इसलिए इस, इसके अंदर करंट फ्लो नहीं होता। समझे कि नहीं समझे? तो अगर कोई पूछता है कि ऐसा क्यों होता है तो इसके आप दो रीज़न पक्के बता सकते हो, जो मैंने पहला बताया और दूसरा ये बता सकते हो रेजिस्टिविटी का, या फिर सीधे बोल दो कि भैया जो इंसुलेटर होते हैं उनकी रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है या फिर इस रेंज में होती है, और जो हमारे नॉन मेटल्स और एलॉय होते हैं उनकी रेजिस्टिविटी इसकी रेंज में होती है जो कि बहुत कम है, इसलिए इसके अंदर से करंट आसानी से फ्लो हो जाता है और इसमें नहीं हो पाता क्योंकि इनकी रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा है। Got it my point? Okay, next, अब हमारे पास लिखा है बोथ, किसी पदार्थ का प्रतिरोध और प्रतिरोधकता दोनों तापमान के अनुसार बदलते हैं। तो अब देखो ये बड़ा बहुत अच्छी चीज़ है, हमारे पास हमारा जो परिपथ है या फिर हमारा जो भी मटेरियल है जिसके अंदर हम करंट को फ्लो कराना चाहते हैं, वो हो सकता है धातु हो, हो सकता है अधातु हो, कुछ भी हो सकता है, हो सकता है कंडक्टर हो, हो सकता है नॉन कंडक्टर हो। तो ऐसे केस में बच्चा हम क्या करते हैं पता है आपको, उनके अंदर जो रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस होता है ये दोनों किसके ऊपर डिपेंडेंट है, टेम्परेचर के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। कैसे डिपेंडेंट है ये बात आपके सिलेबस में नहीं है और न तो इस बुक में है, ठीक है। ये आप जब इलेवेंथ या ट्वेल्थ में जाओगे तो हो सकता है वहाँ पढ़ने को मिले, बट अभी यहाँ पे केवल आपको यही नोट करके रखना है कि जो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी होती है ना, वो किसका रिजल्ट होता है, वो होता है तापमान का। तापमान बदलेगा तो ये भी क्या होंगे, आपस में बदलेंगे। ओम का नियम मैं पढ़ा रहा था तो मैंने उसमें भी आपको हाईलाइट करके बताया था कि जो आर होता है वो वो वेरी करता है किसके अकॉर्डिंग, तापमान के अनुसार या टेम्परेचर के according, that is vary between in a range. Okay, अब कुछ पॉइंट्स है जो हमें याद रखने चाहिए, ठीक है, बहुत ही अच्छे पॉइंट है। <clears throat> देखो बहुत सिंपल पॉइंट है बच्चा, क्या है कि resistivity of an alloy is generally higher than the of it constituent metals. अब जैसे जो एलॉय होता है, एलॉय पता है ना आपको क्या होता है, एलॉय जैसे होता है, मान लो एक एलॉय ये है, ठीक है, एलॉय कई सारे मेटल्स का मिक्सचर होता है, तो मान लेता हूँ इसमें मैंने चार, ये जो पूरा एलॉय है बच्चा, ये चार मेटल से मिलके बना है। मैं मान लेता हूँ एक एल्यूमिनियम होगा, एक आपका कॉपर होगा, ठीक है, एक गोल्ड हो गया और एक लोहा मान लो, ठीक है, आयरन हो गया, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि इसका जो प्रतिरोधकता है वो क्या होती है, ज़्यादा होगी इन कंपेयर टू इनके अंदर जो मिक्सअप वाले क्या है, मेटल है। समझे कि नहीं समझे? नहीं समझ में आ रहा है। अल्यूमिनियम है, जैसे अल्यूमिनियम की कुछ ना कुछ रेजिस्टिविटी होगी, बिल्कुल होगी सर। कॉपर की भी अपनी होगी खुद की, बिल्कुल होगी। अल्यूमिनियम की होगी, और आरम आरम ए फॉर गोल्ड होता है। लोहे की भी कुछ ना कुछ रेजिस्टिविटी होगी, बिल्कुल होगी। तो इनकी जो रेजिस्टिविटी होती है बच्चा ना, वो कम होती है किसके रिस्पेक्ट में, इस पूरे एलॉय के रिस्पेक्ट में। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इनकी जो रेजिस्टिविटी होती है वो क्या होती है, कम होती है रिस्पेक्ट टू दिस। तो अब देखो मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता आमतौर पर इसके घटक धातुओं की तुलना में अधिक होती है, मतलब इसकी जो प्रतिरोधकता है वो ज्यादा है इनकी इंडिविजुअल प्रतिरोधकता से। अच्छा, इसका फायदा क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसका फायदा बड़ा अच्छा है। देखो आपको पता है कि जैसे इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, ठीक है, टोस्टर हो गया, हीटर, हीटर तो ऑलमोस्ट सबने सुना होगा। हीटर में आपने देखा होगा बीच में ऐसे ऐसे गोल गोल तार लगे होते हैं, ठीक है, आ, वो शायद नाइक्रोम के तार होते हैं। और नाइक्रोम पता है क्या होता है? नाइक्रोम एक एलॉय होता है, ठीक है। नाइक्रोम क्या होता है? एक एलॉय होता है। आपको पता है उनकी रेजिस्टिविटी क्या होती है, वो हाई होती है। तो उसकी वजह से जब उसमें करंट फ्लो होता है ना तो वो जल्दी पिघलते नहीं हैं, और साथ ही साथ जब वो करंट को फ्लो नहीं होने देते ना तो उनके अंदर जो गर्मी है ना बहुत तेज़ी से वो गर्म हो जाते हैं और गर्म होके हीट निकालते हैं।
ठीक है। जैसे फिलामेंट की मैं बात करूं, जो हमारे बल्ब में फिलामेंट यूज़ होता है, आपको पता होगा जब बल्ब जलता है तो उसके साथ साथ हीट भी निकलती है। देखो जो फिलामेंट है वो एक्चुअल में अपने अंदर फ्लो होने देता है, किसको, विद्युत को, लेकिन उनका जो रेजिस्टिविटी है ना थोड़ी सी ज़्यादा होती है, उसकी वजह से क्या होता है कि वो एकदम गर्म हो जाता है। और जब गर्म हो जाता है ना, जैसे देखो सिंपल सी बात है यार, आप, आपको मैं एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। अभी कल की बात है, कल ही की बात है, मैं, मैं और मेरा एक दोस्त था, हम लोग स्कूटी से जा रहे थे, ठीक है। तो मैं, मैंने उससे बोला मैं चलाऊंगा, क्योंकि मुझे डर लगता है कि यार कोई चलाता है ना तो मेरे को विश्वास नहीं होता यार ये सही तरीके से चला पाएगा कि नहीं चला पाएगा। लेकिन उसने मेरे से ज़बरदस्ती मेरी स्कूटी ली, बोली नहीं मैं चलाऊंगा, ठीक है। मैंने कहा ठीक है चलाओ। तो वो चलाने लगा उस स्कूटी को और मैं पीछे बैठ गया। फिर कुछ दूर जाने के बाद क्या हुआ ना, अचानक से हम दोनों गिर गए। मतलब बहुत तेज़ी से जा रहे थे, अचानक से साइड में कुत्ता था, उसने भौंक दिया। अब उसको पता नहीं क्या हुआ और उसने स्कूटी रोकी और अचानक से गिर गया। तो मैं, मैं, मैं वो भी गिर गया, मैं भी गिर गया, मेरे घुटने में चोट लग गई, उसके, उसका भी घुटना काफ़ी डैमेज हो गया, ठीक है। तो मैंने, मैंने नोटिस किया कि गिरा क्यों आखिरकार, ठीक है। तो आसपास देख रहा हूँ कोई पत्थर भी नहीं है, ठीक है, कुछ भी नहीं है आसपास, ठीक है, लेकिन तब भी क्या हो गए, हम गिर गए। तो मेरे को पता चला, तो मेरे को याद आया कि एक बार इसके पहले भी मैं गिरा था, मैंने अगला वाला जो ब्रेक था ना, केवल आगे वाला ब्रेक लिया था, पीछे वाला नहीं लिया था। तो मनी मन मैंने सोचा वही काम इसने आज किया, ठीक है। और अचानक से ब्रेक लगा, जो, जो व्हील्स था मेरा स्कूटी का वो रगड़ खा गया और फिर वहाँ से धुआं निकल, हल्का हल्का धुआं भी निकलने लगा। तो मतलब क्या हुआ कि वहाँ पे जो ब्रेक था और जो सड़क थी वो क्या कर रही थी, उस स्पीड का विरोध कर रही थी कि नहीं तेरे को मैं जाने नहीं दूंगी। और जब वो नहीं जाने दे रही थी लेकिन वो ज़बरदस्ती जा रहा था, तो उसके बीच क्या क्रिएट हो रहा था, गर्मी क्रिएट हो रही थी। वैसे ही बच्चा होता है, ठीक है। जब किसी कंडक्टर में कोई चीज़ फ्लो होती है ना और वो ज़बरदस्ती फ्लो हो रही है, मतलब पूरी जान लगा के, तो वहाँ पे एक एनर्जी क्रिएट होती है जो हीट के फॉर्म में क्रिएट होती है। तो यही काम फिलामेंट में होता है। और सेम यही वाला कॉन्सेप्ट बच्चा ना, जो हीटर होता है ना, हीटर के जो नाइक्रोम के तार होते हैं उसमें भी यही होता है। और वहाँ पे इनका जो रेजिस्टिविटी होता है ना वो ज़्यादा होता है, ठीक है। तभी तो वो करंट को कहेंगे नहीं जाना है, लेकिन करंट तब भी अगर ज़बरदस्ती जाता है तो वहाँ पे गर्मी क्रिएट होती है। आप समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? देखो कंसेप्चुअल पढ़ो चीज़ों को ना, मैं, मैं थोड़ा सा अज्यूम करके चीज़ें बताता हूँ तो उसको आप अज्यूम करके पढ़ा करो, ठीक है। अच्छा, ये जो प्रॉपर्टी है एलॉयज़ की ना, जो मैंने बताया रेजिस्टिविटी इनकी हाई होती है with compare to their constituent metals, तो इसका एक फ़ायदा है। हम इलेक्ट्रिक आयरन का यूज़ करते हैं तो वहाँ पे हम इसका यूज़ कर लेते हैं, टोस्टर का यूज़ करते हैं आपको पता है, हीटर का यूज़ करते हैं आपको पता है। तो कहने का मतलब क्या है कि ये एक तरह का हमारे लिए क्या है, बहुत बेनिफिट वाला काम है, ठीक है। तो यही रीज़न है कि जो मिश्र धातुएं होती हैं, एलॉय होते हैं, वो इन सारे कामों में हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका एग्जाम में ये अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है, कभी-कभी पूछता है, तो आप इसको याद रखना, तो हो सकता है मिल जाए आपको, ठीक है।
और उसके बाद बच्चा आता है copper aluminium are generally use for electrical transmission line. देखो कॉपर एल्यूमिनियम का उपयोग आमतौर पर विद्युत संचरण लाइनों के लिए किया जाता है। ये आपको दिख रहा है फिगर, बड़ा फेमस फिगर है। आप अगर ट्रेन से कभी इधर उधर मूव करे होंगे, एक्चुअली मैंने ट्रेन में ही देखा है इसलिए मैं बता रहा हूँ। मैं ट्रेन में जाता हूँ ना तो मैं इनको बड़े अच्छे से नोटिस करता हूँ, बहुत बड़े बड़े ऐसे लगे होते हैं, ठीक है, उनके ऊपर से बहुत बड़े बड़े तार गुजरते हैं। तो ये वाला जो तार बच्चा लगा हुआ है ना, देखो ऊपर ये ढेर सारे तार गए हुए हैं ना, ये बेसिकली किसके होते हैं, कॉपर या फिर अल्यूमिनियम के होते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन लाइंस जो है ये पूरी इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन लाइन है। जैसे यहाँ पे बिजली हमने पैदा करी और हमको सप्लाई करना है कहाँ, आजमगढ़ में या फिर वाराणसी में या फिर नोएडा में या दिल्ली में, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इनका यूज़ करते हैं हम, ठीक है। बड़े बड़े ट्रांसमिशन लाइन होते हैं, तो ये विद्युत संचरण लाइनें जो है इसके लिए यूज़ होती है, ठीक है। तो आई होप कि इतनी बातें आपको समझ में आई होंगी, ठीक है। तो मैंने आपको प्रैक्टिकली चीज़ें बता भी दी, कुछ एग्जाम्पल्स भी बता दिए, ठीक है, और ओम का नियम भी आपको अच्छे से क्लियर कर दिया, और उसके जो फैक्टर था वो किन किन चीज़ों पे डिपेंडेंट करते हैं वो भी मैं बता दिया, ठीक है। तो अगले, अगला जो हमारा लेक्चर होगा बच्चा, उसमें मैं आपको प्रतिरोध का लोकेशन बताऊंगा कि प्रतिरोध को किस किस तरह से हम लोग किसी भी परिपथ में सेट कर सकते हैं, ठीक है। बेसिकली दो तरीका होता है, एक समानांतर होता है और एक, एक श्रेणी क्रम होता है। तो उसके बारे में हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अच्छे से आप इसको समझो, पढ़ो और रिवाइज करो, ठीक है। ऑल द बेस्ट बच्चा, खुश रहो, मज़ेदार रहो और बहुत बेहतर करो।